Hello and welcome to TechInfo YT तो इस वीडियो में हम जाए Background Color Changer application create करेंगे React.js की मदद से तो चलिए सबसे पहले हम application को create कर लेंगे आप कोई भी path पे इसको create कर सकते हैं जैसे के मैं h drive के अंदर इसको create कर रहा हूँ तो इस path को आपको क्या करना है Command Prompt, PowerShell या फिर अगर आप Mac यूज कर रहे हैं तो टर्मिनल में इसको open कर लें जैसे के Command Prompt के लिए आप लिखेंगे यहां पर cmd तो यह path जो है Automatically Command Prompt में open हो जाएगा अब हम क्या करेंगे यहां पर React की application को create करेंगे तो इसके लिए command है npx create react app और फिर उसके बाद में application का नाम इसका नाम हम रखेंगे random, bg colors और enterprise कर देंगे तो सारी dependencies इंस्टॉल होना start हो जाएगी और यहां पर आप देख सकते हैं अभी सिर्फ e-sign application है तो जैसे यहां पर dependency इंस्टॉल होना चालू हो जाएगी तो हमारा application create हो जाएगा आप चार से पाच में टेश में लगते हैं या फिर और जादा भी लग सकता है डिपेंड करता है आपके internet connection के उपर और इसको हम क्या करेंगे visual studio code में open करेंगे आप चाहें तो कोई other text editor भी use कर सकते हैं tweet करते हैं इसके finish होने का और जैसे finish हो जाता है तो हम क्या करेंगे इसको visual studio code में open कर लेंगे तो यहां पे हमारी सारी dependencies इंस्टाल हो चुकी है अब इस project को हम visual studio code में open कर सकते हैं तो उसके लिए आपको सबसे पहले switch होना है project के अंदर तो इस project का नाम है random bg colors इसके अंदर हम switch हो चुके हैं अब अगर आप visual studio code use कर रहें तो आपको लिखना है code space dot और enterprise करेंगे तो automatically क्या होगा यह project visual studio code में open हो जाएंगा अब सबसे पहले हम क्या करेंगे इस application को run कर देंगे तो आप इसको integrated terminal में भी run करा सकते हैं जैसे कि यहां पर option आपको मिल जाएंगा तो top पर option आपको मिल जाएंगा यहां से भी आप कर सकते हैं मैं यहां पर same command prompt का use करूंगा ताकि जादा visible area हमको मिले इसलिए यहां पर मैं इसको run कर देता हूँ पहले npm start command की मदद से तो npm start लिखेंगे तो automatically यह localhost 3000 port पर run हो जाएंगा और यो भी आपका default browser रहेंगा उसमें automatically यह open हो जाएंगा तो यहां पर देख सकते हैं automatically यह Firefox जो कि मेरा default browser है उसमें यह open हो रहा है localhost 3000 port पर first time compile होगा time लगेंगा second time में यह fast refresh होता है देख सकते हैं कुछ इस तरीके से आपको default layout इसमें मिल जाता है हम क्या करेंगे सब सब पहले जाए totally layout जो है change कर लेंगे और यहां से आप देखिए src के अंदर जाए app.css है इसको हम क्या करेंगे completely remove कर देंगे save इसी तरीके से index.css इसको भी हम क्या करेंगे remove कर लेंगे save और app.js के अंदर जो भी हमारे पास header है देखिए header का जो tag है उसको remove कर देंगे और यहां पर एक custom h1 ले ले लेते हैं और इसका नाम हम रख देंगे random bg color कर देते हैं background color changer और इसमें से class को भी remove कर लेंगे और आप चाहिए तो app.css और logo की file को भी remove कर सकते हैं save कर लेते हैं इसको check करते हैं किसा output दिख रहा है तो कुछ इस तरीके से हमको output देखने मिलेंगा सबसे पहले हम क्या करेंगे यहांपर चोटा सा layout create कर लेंगे और उसके बाद में उसके अंदर functionality को add करेंगे तो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ index.css में default styling को जो है remove कर लेंगे यहांई css को हमको reset करना है तो यहांपर universal selector का इस्तेमाल करेंगे और margin कर देंगे यहांपर 0 padding भी कर देंगे हम 0 उसी तरीके से box sizing को हम कर देंगे border box और यहांपर body को target कर लेंगे font family चेंज कर देंगे font family और इसके अंदर कोई भी आप इसमें से select कर सकते suggestion में जो भी option show कर रहा है जैसे कि set UI इस पर मैं click कर देता हूँ और इसके बाद में मैं कर देता हूँ display flex align items center justify content center और इसको body में नहीं करेंगे मैं करता हूँ यहां से इसको remove कर लेता हूँ cut body की हम सिर्फ यहां पर height दे देंगे and height रखता हूँ मैं 100 viewport height save कर लेते हैं इसको और app.js है उसके अंदर यह div है div के बदले हम क्या करेंगे syntactical sugar format कर देंगे fragment का और उसके बाद में चाहिए div add कर देंगे with class of container और उसके अंदर इस h1 को add कर देंगे save कर लेते हैं और इस container को हम क्या करेंगे यहां पर target कर लेंगे .container इसको कर देंगे हम display flex align item center justify content center save करके check कर लें तो कैसा output आपको देखने मिल रहा है तो दीखिए बराबर से हमारे पास output आ रहा है लेकिन इसको center में हमको करना है तो इसके लिए हम क्या करेंगे यहां पर height add कर देंगे 100 viewport height save तो यह बराबर से center align हो जाएंगा अब यहां पर हम क्या करेंगे डो तीन button add करेंगे so app.js में आपको क्या करना है h1 के बाद में यहां पर हम button add कर देंगे normal button हम add कर रहा है button click कर देंगे click mean और इसको भी class देदेंगे class name और इसको कर देंगे btn की class save कर लेते हम इसको और टार्गेट कर लेंगे हम यहाँ पर .btn, इसमें हम background color default change कर देंगे, या फिर इसका size है, font size, इसको कर देंगे, बन रहा है, और padding भी add कर देंगे, 10 pixel की, save करके एक बार चेक कर लेते हैं, कैसा दिख रहा है, तो button कुछ इस तरीके से आ रहा है, हम क्या करेंगे, content को block कर इसको कर देंगे, column, save, तो यह एक के नीचे एक दिखाई देंगा, और इसको margin top देंगे, top से margin देंगे, margin top of 20 pixel, save, तो कुछ इस तरीके से हमारे पास application दिखाई देंगे, अब हमको क्या करना है, जैसे मैं इस button पर click करूँ, तो यह जो background का color है, वो change होना चाहिए, तो उसके इसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर events को target करेंगे, अब normal आप JavaScript में क्या करते थे, add event listener का use करते थे, लेकिन react में क्या है, हम directly इसको access कर सकते है, function की मदद से, normal function भी हम इसमें लिख सकते है, या फिर अगर आपको arrow function लिखना है, तो आप arrow function का भी use कर सकते है, तो चलिए हम क क्या करेंगे, arrow function का use कर लेंगे, और यह जो button है, इसके उपर हम क्या करेंगे, यहाँ पर on click handler create करेंगे, तो सबसे पहले आपको इसके on click event को target करना है, और इसके अंदर आप क्या कर सकते है, handle कर सकते, click event को, same में नाम रख देता हू, handle click function कर देता हू, तो आपको ज्यादा idea र function बना लेंगे, const handle click function, यह रहेंगा arrow function, यह हो गया हमारा normal arrow function, अब इसके अंदर हमको क्या करना है, event को target करना है, तो simply आप क्या कर सकते है, पूरा event भी लिख सकते है, या फिर आप shortcut में e भी लिख सकते है, तो हम क्या करेंगे, shortcut में e लिखेंगे, और अगर आपको check करना यह perfectly काम कर रहा है या नहीं, तो आप क्या कर सकते है, यहाँ पर console.log कर सकते है, directly e लिखेंगे न, जितने भी यहाँ पर events रहेंगे, वो show कर देंगा, save कर लेते हैं इसको, चलते हैं browser पर, और inspect कर लें, यहाँ पर console को open कर लें, और यहाँ पर मैं click करता हूँ, click me, तो देखिए, यहाँ पर object आ रहा है, और इसके अंदर जितने भी यहाँ पर events जो कि आप perform कर सकते हैं, वो सारी चीज़े यहाँ पर show करेंगा, जैसे कि हम क्या करेंगे, यहाँ पर इसकी value को get करेंगे, तो नीचे scroll करेंगे, तो देखिए, यहाँ पर आपको option मिलेंगा target का, target को expand करेंगे तो इसमें आपको और options मिलेंगे, तो इसके अंदर से आप क्या कर सकते हैं, value को get कर सकते हैं, जैसे कि नीचे आपको मिल जाएंगा, नीचे scroll करें, यहाँ पर आप देख सकते हैं, इसकी value, value क्या है, फिलाल empty है, तो इसको आप जर फुल्फिल करा सकते हैं, जैसे कि मैं करता है, पहले शुरू target करना background को, तो इसको हम क्या करेंगे, एक variable के अंदर रखेंगे, यहाँ फिर एक function or create करेंगे, normal हम function create करेंगे, और उसकी मदद से यहाँ पर get करेंगे background की property को, और पिर जैसे एक click होंगा, तो उसमें हम उसको assign कर देंगे, तो पहले मैं क्या करता हूँ, इ body, और इसको हम normal JavaScript की मदद से get करेंगे, document.query selector, और इसके अंदर हम क्या करेंगे, directly body को target कर लेंगे, body, उसके बाद में हम क्या करेंगे, यहाँ पर background को भी target कर लेंगे, so body.style, so style भी क्या है, एक property है, आप इसका use कर सकते है, और इसकी मदद से background को change कर सकते है, तो style के बाद मे function का use करेंगे, तो multiple एक function में create कर देता हूं, get random color, यह हम call कर देंगे, और इस function को अभी create करना है, so यहाँ पर आप क्या करेंगे, उसका variable बना के छोड़ दें, जैसे कि normal function में इसको बना देता हूं, function, और इसका नाम रखेंगे हम random color, जो कि हमने ऊपर assign किया है, वही चीज़ आपको यहाँ पर pass करना है, अब इस function के अंदर हम क्या करेंगे, color को get करेंगे, तो color हमारे पास जो रहेंगा, हम usually hexadecimal colors का use करते है, यानि hex value जो hash से start होता है, उसको हम use करते है, तो उसको एक variable में add करेंगे, let letters equal to, और इसके अंदर random हम क्या करेंगे, string add करेंगे, single quotation, double quotation, जो भी आपको use करना है, आप use कर सकते है, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, और इसके बाद में आप लिख सकते हैं, यहाँ पर a, b, c, d, e, f, और उसके बाद में हम क्या करेंगे, एक और variable create कर लेंगे, जिसमें हम hash को save करेंगे, जैसे कि यहाँ पर में लिखता हू, color के नाम से color equal to hash, कैसे combine करेंगे, यहाँ पर हम क्या करेंगे, for loop का इस्तेमाल कर लेंगे, जैसमें, तो मैं क्या करता हूँ, इनको for loop के अंदर ले लेता हूँ, इसको cut कर देंगे, और यहाँ पर for loop का इस्तेमाल कर लेंगे, और यहाँ पर एक variable, mostly I का use करते हैं, i is equal to 0, 0 से start क्यूव कर रहे ह यह array है, array 0 से start होता है, अब कब तक कि आपको इसको loop करना है, 5 character का hexadecimal code होता है, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर लिख लेंगे, i is less than 6, और इसके बाद में i को increment करा देंगे, i plus plus, और यहाँ पर semicolon है, क्योंकि यह loop है, इसलिए यहाँ पर semicolon लगता है, और इसके बाद में, इसका block, इसके अंदर हमको query perform करना है, हम क्या करेंगे, combine कर देंगे color को किसे letter से, so यहाँ पर आपको letter add कर देना है, और यहाँ पर भी हम क्या करेंगे, math function का use कर लेंगे, so math, basic javascript का function, math.floor, और इस floor के अंदर हम क्या करेंगे, इसको randomize कर देंगे, so math.random, random के अंदर हम क्या करेंगे, यहाँ पर इसको multiply कर देंगे 16 से, और इसके बाद में हम क्या करेंगे, यहाँ पर return कर देंगे color को, क्योंकि color को हमको use करना, इसलिए हम उसको return भी करा दे रहें, तो यहाँ पर हमारा normal function create हो चुका है, अब जब भी button पर click करेंगे, तो क्या होगा, यहाँ पर random color generate होगा, save कर लेते हैं इसको, और इस return को हम क्या करेंगे, यहाँ नहीं, इसके नीचे करेंगे, तो for में से आप इसको निकाल लें, क्योंकि for के अंदर हमको return नहीं करना, और बौक नदर से करेंगे, कलर कोगेट करेंगे और उसके बाद में कलर को रिटेन करा देंगे, ताके हम इसका यूसoire कर भाएं सेव कर लेते हैं इसको, तो इतना यहाँ पर आप इसको नीचे कर ले हैं और सेव कर लें, चलते हैं application पर और यहाँ पर इसको refresh कर लेंगे application को और यहाँ पर मैं click करता हूँ click me तो देखे, randomly हमारा background जो है change हो रहा है इसी तरीके से आप button के लिए भी कर सकते हैं तो button को भी आपको क्या करना पड़ेंगा, get करना पड़ेंगा तो button के लिए हम क्या करेंगे, directly e.target.style और style के अंदर इसका background color जो है change कर लेंगे और इसको भी same get random color का जो function इसको call कर देना है तो इसका color भी change हो जाएंगा चेक कर लेते हैं, यह काम करता है यह नहीं e.target.style इसके अंदर style में background color चलते है application पर refresh कर लेंगे इसको initially जो है default background color रहेंगा click me पर करता हूँ, तो देखिए यहाँ पर हमारे button का भी color जो है change हो रहा है randomly जो है यहाँ पर color जो है generate हो रहा है तो इसी तरीके से आप इस functionality का use कर सकते हैं और random colors को generate कर सकते हैं So I hope आपको basic events का operation समझ में आ गया होगा कैसे हम events को handle कर सकते हैं react.js में और भी बहुत सारी चीज़े कर सकते हैं इसके double click event पर भी आप काम कर सकते हैं e के object को जो है आप console.log करिए उसके अंदर जितनी भी functionalities मिलती है तो एक बार आप उसको देखें और अगर आपको लगे कि आप इसमें कुछ modify करना चाहते तो उसका एक function बना दीजिए और उसके उस event पर assign कर दीजिए So I hope यहां तक आपको समझ में आ गाऊंगा तो मैं मिलता हो next project में